Bihar की धरती पर जन्म लेने वालों ने अपने हुनर और क्षमता से बिहार का नाम रोशन किया है। बिहार के लोगों ने विभिन्न क्षेत्रों में अपने काम से लोगों का दिल जीता है। बिहारी पहचान की इस श्रेणी में आज हम बात करेंगे बिहार की बेटी kaveri jha के बारे में, जिन्होंने अभिनय की दुनिया में अपने काम और अंदाज से लोगों के दिलों पर राज करने में कामयाब हुई। फिल्म अभिनेत्री kaveri jha का जन्म 21 मई 1983 को बिहार के सीतामढ़ी में हुआ था। उनके पिता सरकारी नौकरी करते थे, जिसकी वजह से उनकी पढ़ाई कई अलग अलग शहरों में हुई। कावेरी के दोस्त बचपन में उनकी खूबसूरती को देखकर उन्हें मॉडलिंग करने की सलाह देते थे। kaveri jha ने बचपन से ही कई तरह के स्टेज शो में भाग लिया। वर्ष 2004 में कावेरी के पिता का ट्रांसफर मुंबई में हुआ, तब वो अपने पूरे परिवार के साथ मुंबई गई, जहां उन्होंने एयर होस्टेस का काम भी किया। उसी दौरान उन्होंने मिस महाराष्ट्र कंपटीशन में हिस्सा लिया, जिसमें वो विजेता बनी। इसके बाद कावेरी ने फेमिना मिस इंडिया कॉन्टेस्ट में भी पार्टिसिपेट किया। इस कॉन्टेस्ट में कावेरी ने मिस पर्सनालिटी का खिताब जीता। Kaveri Jha Femina Miss India award 2005 जीतने के बाद मॉडलिंग में हाथ आजमाया। इसके बाद उन्होंने कुछ म्यूजिक वीडियोज में भी काम किया। कावेरी ने इसके अलावा टीवी शोज में भी होस्ट का काम किया, जिसमें उनके को होस्ट फिल्म निर्माता साजिद खान बने। वर्ष 2007 में प्रियदर्शन की फिल्म भूल भुलैया में उन्होंने एक छोटा सा कैरेक्टर प्ले किया था, जिसमें मुख्य किरदार में अक्षय कुमार, विद्या बालन और अमीषा पटेल थी। उसके बाद उन्होंने वर्ष 2008 में आई फिल्म हाईजैक के जरिए बॉलीवुड में डेब्यू किया। इस फिल्म में मुख्य अभिनेता शाइनी आहूजा थे, जिनकी पत्नी का किरदार कावेरी ने निभाया। फिर कावेरी ने अन्य भाषा में भी फिल्म करने लगी। उन्होंने तेलुगु, मराठी, तमिल में भी काम किया। कावेरी को बेहतर अभिनय के लिए समीक्षकों द्वारा हमेशा सराहा गया। कावेरी ने आगे चलकर भिन्न भिन्न प्रकार के किरदार अदा किए व उनके अभिनय और किरदारों ने हिंदी फिल्म अभिनेत्रियों की एक नई कल्पना को जन्म दिया। kaveri jha आज के समय में दक्षिण भारतीय सिनेमा के सफल अभिनेत्रियों में से गिनी जाती।
अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो ज़रूर शेयर करें और हमारे YouTube channel रूबरू बिहार को सब्सक्राइब करें और बिहार के निष्पक्ष एवं ताज़ा खबरों के लिए हमारे वेबसाइट bihari.news को विजिट करें। शुक्रिया।